नमस्कार आपन पाथा न्यूज 18 लोकमत आपले सगयांच स्वागत्मी मिलीन भागवत पंतपरदान नरेंद्र मोधी याननी लोगडाउन चार ची घोशना के लिया है भारताला स्वावलंभी बनावनेच आपले मिशन आपले देशा समोर ठेवलेच तेनी नमूत केला या पाकेज मोले भारताची प्रगती निश्चित होईल शेती धोरन्ड सप्लाई चेन या मधे मोठे बदल केले जाती अशी घोशना तेनी केली पंधप्रदान मोधी नि मजूरांचा पदल साहान भूती व्यक्ते केली जगातील सग्ड़ात मोठ हे पाकेज असलेच या तुन स्पष्ट होता है मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्टना कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्टनाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिड़ीपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सिती, हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं, जो इमानदारी से टेक्ष देता है, देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं, जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी साथियों, आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम, अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जंधमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है नई उंचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेश्नल टैक्स सिस्टम सरर और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्थ और सक्षम हुमन डिसोर्सिच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेस को प्रोशाइद करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे लोगडाउन का चौथा चरान लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्जों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मई से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम को कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे दर्मेंद पंथव प्रधानमंत्री नितिन गड़करी एंशु प्रतिक्रिया अपले हाथी एते पाहुए त्यनिकाय मंद्रे कोरोना संकट में प्रधानमंत्री ने जो एतियासिक पैकेज जहिर किया है मैं देश की जनता की और से उनको बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं उनका अभिनिन्दन करता हूं विशेश्रुप से में कुटिरुद्योग और लगुद्योग के बारे में जिस बातों के हमा रिसोर्सेस है इसके साथ साथ हमारे देश में रौ मेट्रियल अवेलेबल है और हम गलोबल एकोनोमी में एक सुपर एकोनोमिक पावर बना सकते ये प्रधानमंत्री जी का सपना है और इसलिए इस संकट को ब्लेसिंग डिस्गाइस मानकर हम आत्म विश्वास के साथ परिचारिका दीने तैनी मित आना अमी विविधर रुगनालायत ले परिचारिकांची समवाद सात्तों नर्स म्रुणमाई या नायर रुगनालायत काम करता या दर्मेयां टेना कोविड-19 चा संसर्ग जाला होता ओक्सीजन चा आधार गे तैन्चार होते कधी वर तैनना वेंटिलेटर लावा लागला नाई अशा स्थित्या बर्या हून घरी निगाले और पुना कामा वर रुजु होने ची पन तैना घाई है तैन्चे शी बाच्चीत के लिए आनिक सगया नर्स शी बाच्चीत के लिए आमचा प्रतिमी दी स्वाती लोखंडे नाईर होस्पिडल मधून बर्या हून एक नर्स घरी जाता है दिश्याज गेता है करन अब रुणमाई या कोविड ना पॉजटिव होते आणि आज तैन्चा सगला मित्र परिवार मने बाकी इता नर्सेस तैन्ना खरतर तैन्चा अभिनंदन करा लाकर याचा अचा अतना अब बाकी तुम्हें इतर घरत लेंचे तैन्चा अधिश्याज गेता है वेंटिलेटर के ओक्सिजन कसला सपला है ओक्सिजन होता है पन माला वेंटिलेटर ची तैयरी के लिए लिए मी खरत सांगो कशा मरना तुम्हें आणि स्वामी समरतां चान्या खुब मरन केला तैन्चा अधिश्टान तो खुद पूर दिला माला तैन्चा अधिव इते माजा पाठीश होते अधिश्टान तो खुद बेटर चान्या फिर्व माला तैन्चा अधिश्टान तुम्हें तो खुद देला मजा पाठीश्टान तो खुद पूर परत तुम्हें यह ना रहत कामा और अनिक्दी बंदी ती चाहिए पोड़ा निगाला तुम्हें आपर अधिन आपका ये तुम्हें सेवाज चालते आपके अंतराष्टिया नोसे दिन आज साजरा केला जताबाएं त्यास दिश्यम्रूण में अधिश्यार्ज महत्वेचे को श्ट्रमिश्टे मंढे ये सग्यांच को तो कि पने 24 आसा काम करता है और लोकान ना घरी जानाची संदी में तेब रहों सचिन कुप्रेशा स्वाती लोग हंदे नियूजाटीन लोकमत मुंबाई देक आर्थिक पैकेज जाहर कला अपडेट नुजाटीन लोकमत दोट कॉम या फीतेल लोग 110 लोकमत अपना बाता है निउजाटीन लोकमत पता परदा नरेंद्र मोधी एननी देशा करता है आर्थिक पैकेज ञहर कला 20 लाख कोटीन्च या पैकेज चसंदर बात मार्जी मुख्य मंतरी देवेंदर फड़नवीज यानी कायमेंट ले पाहुए माननिय पंतब्रधान नरेंदर मोधी जिन्चे मी मनप्परो काभार मानतू कि आस्तनी आत्म निर्भर भारत तैयार करण्या करता 20 लाख पोट्ली रुपयाच पैकेज दिला है भारत आच्चा इतिहासा मदे अभूत पुर्व अशाप्रकार ची घटना है GDP चा 10 परसेंट यवड़ मोठ पैकेज है या पुर्वी कधी कोणी विचारात ही गेतला नौत आड़ी या माध्यमात्न भारताला आत्म दिर्भर करण्या करता भारताचा कुर्शी क्षेत्र आमचे शेत्करी भारताचा उद्ध्यों क्षेत्र आमचे छोटे उद्ध्यों आड़ी या सोबत भारताचा सेवा क्षेत्र याला एक मोठी ताकत मेला रहे आड़ी या सोबत गरीबातल्या गरीबाचा हाताला रोजगार देद एक नविन भारत एक आत्म दिर्भर भारत जगाचा पाठीवर एक्स परधा करणारा भारत या अत्म निर्मान करण्याचा जो संकल्प आदरनिया पंत प्रधानांनी या तिकानी बोलुन दाखोलाए करा फेस्बूक अनी ट्वीटर गोरा माला फॉलो करते हैं